Hello everyone, I am Nivesh Kashyap. So in this video I will discuss some important topics related to Patna High Court Assistant Mains Examination 2023. तो बेसिकली इसमें हम बात करेंगे कि आपको प्रेसी राइटिंग लिखना कैसे है, क्योंकि काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन आ रहा होता है Telegram पे कि प्रेसी राइटिंग का फॉर्मेट क्या होता है, ठीक है, अंडरलाइन करना चाहिए, कितने मतलब वर्ड्स में लिखना चाहिए, ठीक है, मतलब लेटर में फॉर्मेट कैसा होना चाहिए, ऐसे में हमें अंडरलाइन करना चाहिए, पॉइंट वाइज लिखना चाहिए। तो बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तो उस पर हम मतलब एक एक करके डिस्कस करेंगे आपको किस तरीके से लिखना है ताकि आपका जो मार्क्स हो डिडक्ट ना हो फॉर्मेट की वजह से, ठीक है। तो फर्स्ट हम बात करेंगे प्रेसी राइटिंग के ऊपर कि प्रेसिंग प्रेसी राइटिंग आपको लिखना कैसे होता है, ठीक है, इसका फॉर्मेट क्या है सही लिखना। तो फर्स्ट देखो प्रेसी राइटिंग क्या होता है ना कि आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा, ठीक है, आपको एक पैराग्राफ दिया जाएगा, एक बड़ा सा पैराग्राफ होगा, बेसिकली उसको वन थर्ड में लिखना होता है। वैसे आपको पता बता दिया जाएगा कि आपको कितने में लिखना है, ठीक है, जो पैराग्राफ दिया जाएगा उसका वन थर्ड बेसिकली आपको लिखना होता है। और लिखने का कुछ क्राइटेरिया होता है जो कि आपको समझना होगा, ठीक है, ऐसा नहीं कि सीधा कॉपी करके उसको छोटा करके लिख दिए, ऐसा नहीं करना होता है। और क्या क्या क्राइटेरिया है उसको मैं समझाता हूँ पहले आपको, पहले आपको मैं फॉर्मल तरीके से समझाता हूँ, फिर आपको मैं इनफॉर्मल तरीके से समझाऊंगा। तो देखो वही लिखा हुआ should be written in reported speech, ठीक है, आपको उसको रिपोर्टेड स्पीच में लिखना है, ठीक है ना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट होता है इन्फॉर्मेशन जो होगा करेक्ट होना चाहिए, आप खुद से अपना इन्फॉर्मेशन ऐड नहीं करोगे प्रेसी राइटिंग में। जो पैसेज में इन्फॉर्मेशन दिया होगा आपको उसी इन्फॉर्मेशन पे स्टिक रहना होगा, उसी इन्फॉर्मेशन को यूज़ करना होगा, आपको मीनिंग नहीं बदलना है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट थर्ड होता है एक्यूरेट एंड कंसाइज इन्फॉर्मेशन। जैसा कि आपको पता है कि छोटा लिखना है, लेकिन ऐसा नहीं कि उस इन्फॉर्मेशन में आप कुछ घटा दिए, मान के चलो एक तरीके से आपको जिस्ट लिखना है, ठीक है, आपको जिस्ट लिखना है, एक मिनट, ठीक है, जिस्ट लिखना है, कहने का मतलब कि जो पूरा पैसेज दिया होगा ना उसको एक तरीके से समराइज करके आप छोटा सा फॉर्म में उसको आपको लिखना है, ठीक है, बेसिकली वो करना है आपको, ठीक है। शॉर्ट विथ अप्रोप्रिएट टाइटल। हाँ, एक और चीज़, जब आपके पास पैसेज दिया होगा ना तो आपको एक और चीज़ क्या करना है कि टाइटल देना है, ठीक है, एक जो आपको सही टाइटल लगे पैसेज को देख करके वो आपको एक टाइटल देना है। अच्छा से पहले पैसेज को पढ़ना है, उसको समझना है कि पैसेज कह क्या रहा है, उसके बाद उसके अकॉर्डिंग जो है आपको एक टाइटल देना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है, ठीक है, ठीक है। और क्लियरिटी होना चाहिए, क्लियरिटी मतलब ये सब, ये तो बेसिक यहाँ फॉर्मल तरीके से लिखा हुआ, आपको समझाऊंगा क्या करना था। कंसाइजनेस होना चाहिए, कंसाइज मतलब छोटा करके, वन थर्ड जैसा कि आपको पता होगा, ठीक है। और जैसे कि प्रेसी राइटिंग का डेफिनेशन आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ, shortening of text in one's own words, देखो ये चीज़ ध्यान देना, खुद के शब्दों में आपको लिखना है वो चीज़, ठीक है, is known as precis writing, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना। अब मैं आपको इनफॉर्मल तरीके से समझाता हूँ कि कैसे आपको लिखना है। फर्स्ट जो है, अगर आपके पास पैसेज दिया होगा तो सबसे पहले पैसेज को पढ़ना है आराम से, ठीक है, जल्दीबाजी में नहीं करना है, उसको आराम से पढ़ना है।
पैसेज पढ़ने के बाद आपको एक टाइटल देना है, ठीक है, एक छोटा सा टाइटल देना है आपको, छोटा इन the sense मतलब जो सही लगे, जो अप्रोप्रिएट लगे वो आपको देना है। टाइटल देने के बाद क्या करना है कि उसको छोटा करके, ठीक है, जैसे कि सेम वर्ड्स में नहीं लिखना है, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, सेम वर्ड्स में आपको नहीं लिखना है, ठीक है, खुद के वर्ड्स में लिखना है, ठीक है। लेकिन की वर्ड्स को आपको ध्यान रखना है, जैसे कुछ की वर्ड्स होंगे उस पैसेज में जिसको आपको चेंज नहीं करना है, ठीक है। जैसे जो कोई मान के चलो गवर्नमेंट का डेटा है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, किसी स्कीम का नाम है, तो ये सब आपको वैसा का वैसा ही लिखना है, कंक्लूड मतलब जो प्रेसी आप लिख रहे होगे उसमें, ठीक है। तो कीवर्ड्स को ध्यान में रखना है, वो चीज़ आपको सेम टू सेम लिखना है, लेकिन बाकी जो पैसेज होगा उसको पढ़ के उसको समझ के आप अपने शब्दों में लिखोगे, उसी को बोलते हैं बेसिकली प्रेसी राइटिंग, ठीक है। और कीवर्ड्स जो होगा वो पैसेज में जो दिया होगा आप वही यूज़ करोगे। तो ये दो चीज़ बहुत मिस्टेक करते हैं लोग। फर्स्ट तो इसमें मिस्टेक करते हैं कि सेम टू सेम उनके पास टाइम लगता है, कम हो रहा होता है, तो क्या करते हैं कि बस पैसेज को कहीं कहीं से बीच बीच में उसे उठा के लिख देते हैं। ये गलती मत करना, आपका नंबर कटेगा, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट, कुछ लोग होते हैं कि सारा का सारा खुद के वर्ड्स में ही लिख देते हैं। कीवर्ड्स जो दिया होता है कीवर्ड्स को आपको यूज़ करना है क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, उसको आप बदल नहीं सकते। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है, ठीक है, एक मिनट पेन चेंज कर लेता हूँ मैं, हम्म, हाँ ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि, कि मीनिंग को आपको नहीं बदलना है, ठीक है। जो पैसेज में मीनिंग दिया गया ना, उस मीनिंग में कोई चेंज नहीं होना चाहिए, ठीक है। मान के चलो पैसेज में जो भी दिया गया आपको उसी आइडिया को, उसी चीज़ को फॉलो करना है अपने प्रेसी में भी, तो मीनिंग नहीं चेंज होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पैसेज पढ़ के कुछ अलग मीनिंग आ रहा हो और आपने जो लिखा है उसको पढ़ के कुछ अलग मीनिंग आ रहा हो, ये चीज़ नहीं होना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे भी आपका मार्क्स जो है डिडक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको ओपिनियन नहीं देना है, ठीक है, आपको ओपिनियन वगैरह नहीं देना, अपना खुद से इंक्लूड नहीं करना है उसमें, ठीक है, कि आपको ये सही लग रहा है, ये गलत लग रहा है, इस तरीके से आपको कुछ भी नहीं करना है। जैसे कि हम ऐसे में करते हैं ना कि हम लास्ट में कंक्लूजन देते हैं, उसमें कुछ अपना ओपिनियन भी दे देते हैं कि इस तरीके से करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो प्रेसी में आपको ये सब कुछ भी नहीं करना चाहिए। ऐसे आपको गलत लग रहा है तो गलत ही लिखो, ठीक है। जो भी ऐसे में फैक्ट्स दिया हुआ, जो भी ऐसे कह रहा है उसको मान के चलो लक्ष्मण रेखा है आपके लिए, तो ओपिनियन आपको जो है नहीं देना है खुद से। जो भी पैसेज में इंफॉर्मेशन दिया गया है उसी इन्फॉर्मेशन को आपको लिखना है छोटे शब्दों में, बेसिकली ये कहा है, अपना कुछ भी दिमाग वहाँ पे नहीं लगाना है, ठीक है। दिमाग बस एक जगह लगाना है कि आपका जो शब्द यूज़ करोगे, वर्ड्स आप यूज़ करोगे, वो खुद के वर्ड्स में होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है, ठीक है। कंक्लूजन वगैरह आपको कुछ नहीं लिखना है, ठीक है, नो कंक्लूजन, ठीक है। तो कंक्लूजन वगैरह जो है आपको नहीं लिखना है वहाँ पे, ऐसा नहीं कि कंक्लूजन लिखने चले गए, ठीक है, कुछ अलग से लिख दिया। तो ये सब चीज़ जो होता है बेसिक पॉइंट से आपको ध्यान रखना होगा। अगर आपने इतना कर दिया तो मान के चलो कि आपको जो है 90% नंबर जो है ऐसे ये सॉरी प्रेसी में आपको मिलेगा ही मिलेगा कम से कम, ठीक है, क्योंकि ये स्कोरिंग एरिया है, यहाँ पे आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हो, ठीक है। मान के चलो अगर 10 नंबर का 8 नंबर का जो है तो आप आराम से 10 में से 8 9 ला सकते हो, ठीक है। अगर 8 नंबर का है तो 6-7 नंबर आपका आएगा अगर आप ये सब फॉलो करोगे तो, ठीक है। और सबसे ज़्यादा सबसे ईजी मतलब यही होता है लिखना बेसिकली, इसमें ज़्यादा नंबर डिडक्ट होने के चांसेस नहीं होते अगर आपने इसका फॉर्मेट फॉलो किया है तो। और ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ था, टाइटल आपको देना है, ठीक है, अपने शब्दों में लिखना है, कीवर्ड्स को आपको ध्यान रखना है, कीवर्ड्स को यूज़ करना है, जो पैसेज में कीवर्ड्स दिया हुआ है उसको यूज़ करना है, ठीक है। मीनिंग नहीं बदलना चाहिए, जो पैसेज का मीनिंग हो और आपने जो लिखा है उसका मीनिंग नहीं बदलना चाहिए, ठीक है। दोनों को पढ़ के एक ही जैसा लगे, बस ये फ़र्क आना चाहिए कि वो बड़ा सा लिखा हुआ था, आपने उसको छोटा करके लिख दिया, छोटे में समझा दिया उस चीज़ को, ठीक है। खुद का ओपिनियन आपको नहीं देना है, ठीक है, जो पैसेज में दिया हुआ है उसी पे आपको स्टिक रहना है, खुद का कोई ओपिनियन मैटर नहीं करता है, कोई कंक्लूजन ऐसा कुछ मत कर देना, ठीक है। दूसरा, और कंक्लूजन वगैरह आपको नहीं लिखना है। तो बेसिकली ये जो होता है फॉर्मेट होता है आपको प्रेसी लिखने का। तो I think आपको प्रेसी में अब दिक्कत नहीं आनी चाहिए लिखने टाइम पे, जब प्रैक्टिस करो तो इन सब बातों का ध्यान रखो आप, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं, अब थोड़ा बात कर लेते हैं हम कि आपको ऐसे कैसा फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ऐसे पे थोड़ा बात कर लेते हैं हम। अब देखो यहाँ पे ऐसे पे बात कर लेते हैं। वैसे आपको पता ही होगा बहुत लोगों को, लेकिन कुछ लोगों को कुछ डाउट है उसको मैं क्लियर कर देता हूँ आज। फर्स्ट लोग, फर्स्ट डाउट होता है क्या कि हम पॉइंट वाइज लिख सकते हैं। फर्स्ट डाउट यही है, सबसे कॉमन डाउट है। जैसे कि जैसे आपने नंबर वाइज दे दिया, कुछ ऐसे करके देते हैं, कुछ ए बी सी डी कर देते हैं ऐसे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यूज़ करना है या नहीं करना है अपने ऐसे में। तो देखो जो ऐसे का फॉर्मेट होता है ना बेसिकली, अगर मैं बात करूँ नॉर्मल, तो वो पैराग्राफ वाइज होता है, ठीक है, वो होता है पैराग्राफ वाइज, राइट। आपको पैराग्राफ में लिखना होता है, पॉइंट वाइज आपको जनरली नहीं हम लिखते हैं, ठीक है। पॉइंट वाइज आपको नहीं लिखना है, आपको ये चीज़ ध्यान रखना होगा। फर्स्ट थिंग आप दिमाग में ये लगा लो, ठीक है। लेकिन आपका मान चलो मन ही है कि नहीं यार कुछ तो हो जो मतलब जो आपका कॉपी चेक करो उसको दिखे कि मैंने लिखा है, तो क्या करो कि जो आप पैराग्राफ वाइज लिखते हो, ठीक है, मान चलो आपने कोई पैराग्राफ लिखा, आपने कोई पैराग्राफ लिखा, ठीक है, जो भी पैराग्राफ लिखा तो उसमें जो कीवर्ड्स है या इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपको लग रहे हैं, ठीक है, उसको आप क्या कर सकते हो, अंडरलाइन कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। जैसे आपने पैराग्राफ, जैसे मान के चलो इतना बड़ा पैराग्राफ लिखा, तो मान के चलो ये पैराग्राफ आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है, मतलब ये शब्द आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है, तो आप क्या करोगे, इसको एक मिनट, आपको जैसे ये इंपॉर्टेंट लग रहा है तो इसको आप अंडरलाइन कर दोगे पेन से इस तरीके से, ठीक है, बस इतना कर दोगे, बहुत मोर देन सफिशियंट है। अब कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे कर रहे हैं, बॉक्स बना रहे हैं, ठीक है, कुछ लोग ऐसे घेरा कर रहे हैं, ठीक है, तो ये सब मत करो अननेसेसरी चीज़, ठीक है, ये सब ब-, आप बच्चे नहीं हो, ठीक है, और जो कॉपी चेक कर रहा है उसको दिख जाएगा कि आपने क्या लिखा है, ठीक है। अगर आप अंडरलाइन नहीं भी करोगे ना तो दिख जाएगा उसको, ऐसा नहीं कि नहीं दिखता है, लेकिन हाँ आपको अगर ज़्यादा लग रहा है तो आप अंडरलाइन जो है कर सकते हो, मैक्सिमम आप अंडरलाइन कर सकते हो। मैं लिख देता हूँ, ठीक है, आप अंडरलाइन जो है कर सकते हो, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अंडरलाइन आप बिल्कुल अच्छे से कर सकते हो, ऐसा नहीं कि पूरा पैराग्राफ ही अंडरलाइन कर दिया, एक पैराग्राफ में दो तीन जो इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हो सकता है, जैसे किसी केस का नाम आपने लिखा है, किसी कोई गवर्नमेंट डेटा आपने यूज़ किया, किसी स्कीम का नाम आपने लिखा है, ठीक है, कुछ ऐसा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बस उसको आपको अंडरलाइन करना है। ऐसा नहीं कि सारा मतलब जो जो लग रहा है सबको अंडरलाइन करना है, ऐसा नहीं करना है आपको बिल्कुल भी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, देखो एक मिनट, कि हेडलाइंस देना है कि नहीं। हेडलाइंस जैसे कि मान के चलो कोई, मतलब मान के चलो आप बॉडी लिख रहे हो तो कुछ बॉडी आपको लिखना है या नहीं लिखना है, ठीक है। कंक्लूजन लिख रहे हो तो आपको कंक्लूजन लिखना है या नहीं लिखना है, ठीक है। तो ये सब आपको लिखना है कि नहीं है स्पेसिफिकली वहाँ पे, तो नहीं लिखना है ये सब चीज़। आप इंट्रोडक्शन शुरू करोगे तो ऐसा नहीं कि आप पहले इंट्रोडक्शन ऐसे लिख रहे हो, ऐसे इंट्रोडक्शन आप लिख रहे हो, तो ये सब काम नहीं करना है। इंट्रोडक्शन बस सीधा आप स्टार्ट करोगे सीधा पैराग्राफ वाइज, आपके मन में होना चाहिए कि हाँ ये इंट्रोडक्शन है, ये बॉडी है, ये कंक्लूजन है, इस तरीके से, ठीक है। उसको पता लग जाएगा पढ़ने वाले को कि क्या आपने इंट्रोडक्शन लिखा है, क्या लिखा है, उसको फॉर्मेट पता है, ठीक है। आपको दिखाने की जरूरत नहीं है कि आप इंट्रोडक्शन लिख रहे हो, आप बॉडी लिख रहे हो, उसको पता है ऑलरेडी। उसके पास एक फॉर्मेट होता है मार्किंग स्कीम का, उसी के बेसिस पे आपको नंबर देगा वो, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन लिखने की जरूरत कुछ नहीं है कि अलग से आप ये इंट्रोडक्शन इस तरीके से करके एक हेडलाइन लिख रहे हो इंट्रोडक्शन, उसके बाद आपने स्टार्ट किया, ऐसा नहीं है। सीधा आप पैराग्राफ स्टार्ट करो, सीधा आप अपना जो कंटेंट है आपके पास, ठीक है, इंट्रोडक्शन वाला, वो आप लिखो, ठीक है। बस इंट्रोडक्शन के बाद आपको पैराग्राफ जरूर चेंज करना है, आप कंटिन्यू कंटिन्यू मत, मत रख लेना, ठीक है। जैसे आप इंट्रोडक्शन आपका खत्म हो गया तो ऐसा नहीं कि वहीं से आपने स्टार्ट कर दिया दोबारा, नहीं, आपको पैराग्राफ चेंज करना है फिर से, ठीक है। एक लाइन छोड़ के पैराग्राफ आप चेंज करोगे इस तरीके से, तो ये तरीका होता है, ठीक है। अब आते हैं इंपॉर्टेंट एक और चीज़ की डायग्राम आप बनाना चाहते हो कि नहीं। डायग्राम ठीक है, तो डायग्राम आप बना सकते हो कि नहीं? देखो जहाँ पे ना, जैसे कि मान के चलो डायग्राम वो लोग बनाते हैं ना जो जीएस वगैरह का, जैसे उनको आदत होता है बनाने का, जो जीएस का पेपर लिख रहे होते हैं, ठीक है, जैसे आपको पता होगा जो यूपीएससी बीपीएससी में जीएस का पेपर लिखते हैं, वहाँ पे वर्ड लिमिट्स काफ़ी कम होता है, जैसे कि 150 वर्ड्स में हुआ, ठीक है, 200 वर्ड्स में लिखना होता है सब कुछ, तो वहाँ पे डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे आपको 400 टू 500 वर्ड्स में लिखना है, ठीक है, आपके पास ऑलरेडी बहुत सारा, मतलब आप लिख नहीं पाओगे 500 वर्ड्स में, ठीक है, वहाँ पे बहुत कुछ लोग भूल जाएंगे, ठीक है ना। तो जो मेन कंटेंट होता है ना, तो बेसिकली ट्राई करो कि आप पैराग्राफ में ही पूरा लिखो, लेकिन जहाँ पे भी नेसेसरी लगे, ठीक है, जैसे कि मान के चलो जहाँ पे नेसेसरी लग रहा है वहाँ पे आप बेसिकली डायग्राम का यूज़ कर सकते हो, लेकिन इन रेयर केस। ये चीज़ याद रखना, ये ऐसे का फॉर्मेट नहीं है, आपने कभी कहीं पे भी नहीं देखा होगा ये चीज़ कि ऐसे में आप किसी बुक को रेफर करो, ठीक है, स्टैंडर्ड बुक को, वहाँ पे उस देखो कि ऐसे का फॉर्मेट क्या होता है। ऐसे में कभी भी डायग्राम का यूज़ नहीं होता है, लेकिन आप जैसे मन हो रहा है, देखो अगेन ये सब बहुत ही सब्जेक्टिव है, मैं अगेन बता रहा हूँ ये चीज़ बहुत ही सब्जेक्टिव है। जो आपका कॉपी चेक करेगा ना, उस बात उस पर डिपेंड करता है कि वो इन सब के बेसिस पे आपका नंबर डिडक्ट करेगा या नहीं करेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलो, एक जो कॉपी चेक करने वाला है उसके लिए जो है कंटेंट प्रायोरिटी है, उसके लिए जो है कंटेंट जो है प्रायोरिटी बेसिस पे है, ठीक है, कंटेंट उसके लिए प्रायोरिटी है। तो अगर मान चलो आपने डायग्राम एक आध बना भी दिया ना, तो शायद वो माइंड ना करे। लेकिन कुछ लोग होते हैं जैसे उनके पास गाइडलाइंस होगा कि नहीं फॉर्मेट पे नंबर मिलना ही चाहिए, ठीक है, तो उस केस में आपका नंबर डिडक्ट हो सकता है, ठीक है। तो ये बहुत ही सब्जेक्टिव है, तो इसलिए कहा जाता है कि ऐसे जो होगा आपका जितना वो सिंपल होगा, ठीक है, जितना सिंपल जो फॉर्मेट स्टैंडर्ड फॉर्मेट होता है अगर उस पर बेसिस पे होगा, ठीक है, जितना आप प्लेन लिखोगे, ठीक है, उतना ज़्यादा नंबर आपको मिलेगा ऐसे में, सिंपल सी बात है ये, ठीक है, ये हर एक जगह फॉलो होता है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करोगे एग्जामिनेशन में तो हो सकता है नंबर आपका कुछ कट जाए या नहीं भी कट सकता, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कट ही जाएगा, ठीक है, अगेन ये बहुत ही सब्जेक्टिव चीज़ है, तो इसीलिए आप जो स्टैंडर्ड आपका जो फॉर्मेट है उस पर आपको स्टिक रहना है और उसी को फॉलो करके प्रैक्टिस करना है। क्यों आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, ठीक है, जो चीज़ आप डायग्राम के थ्रू समझाना चाहते हो, जो चीज़ आप पॉइंट वाइज में समझाना समझाना चाहते हो, पैराग्राफ में लिख दो, उसको अंडरलाइन कर दो, सिंपल सा है। क्योंकि जो आप डायग्राम में समझा सकते हो उसको आप पैराग्राफ में भी तो लिख ही सकते हो ना, अगर आपको पता है तो, तो क्या दिक्कत है, आप एक्सपेरिमेंट क्यों कर रहे हो। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है। काफ़ी लोगों का ये मतलब क्वेश्चन आते रहता था Telegram पे, रोज़ आता है कि कैसे लिखना है, क्या लिखना है, ठीक है। तो बाकी इस वीडियो में इतना ही। तो अगर आपको और कुछ पूछना होगा, ठीक है, तो हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या Telegram पे पूछ सकते हैं या इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे भी आपको सही लगे। तो बाकी इस वीडियो में इतना ही। Thank you and have a nice day.